FUE या FUT, देखिए बहुत सिंपल भाषा में FUE मेथड होता है जो ज़्यादा एडवांस वाला है, जिसमें हम बालों की जड़ या ग्राफ्ट एक एक करके निकालते हैं और लगाते हैं। उसमें फ़ायदा क्या होता है? उसमें फ़ायदा होता है कि मुझे चमड़ी का लंबा सा पीस नहीं निकालना, स्टिच नहीं लगाना, निशान नहीं रहेगा स्टिच का, दर्द नहीं होगा। तो फिर मैं पुराने टेक्निक से क्यों आपका ऑपरेशन करूं? कई बार कई डॉक्टर बोलेंगे कि नहीं स्ट्रिप ज़्यादा अच्छा है, वो सिर्फ इसलिए बोलेंगे क्योंकि उनको FUE की मेहनत नहीं करनी या उनको नहीं आता। कई बार ये भी बोलेंगे दोनों का कॉम्बिनेशन कर दो, उसमें तो और भी बेकार है। क्यों? एक तो आप FUE से के पैसे भी दे रहे हो, ऊपर से एक स्टिच का स्कार तो रह ही गया, और फिर उसके बाद चाहे ट्राइकोफाइटिक क्लोजर करें, वो निशान रहेगा, वो दर्द रहेगा, ये नहीं है कि वो गायब हो जाएगा एकदम से। सेकंड, यहाँ से दाढ़ी से बाल और बाकी जगह से बाल कैसे लेंगे? ये तो स्ट्रिप से या FUT से ले ही नहीं सकते। तो ओवरऑल अगर आपको आज के टाइम में ट्रांसप्लांट कराना है तो FUT जैसी पुरानी आउटडेटेड टेक्निक तो मैं बिल्कुल एडवाइज नहीं करूँगा। अगर मैंने कल को अपने बेटे का ट्रांसप्लांट करना है या अपने लिए कराना है तो मैं स्टिचलेस FUE मेथड ही करूँगा। मैंने अपने फादर का भी किया है और वो भी FUE से ही किया है। इससे ज़्यादा मैं और स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं हो सकता। FUT बिल्कुल नहीं।